विधायक नैना चौटाला ने कहा कि दुष्यंत चौटाला और डॉक्टर अजय चौटाला का विरोध करने वाले किसान नहीं हैं, फिर भी नैना चौटाला ने किसानों से माफी मांगी। नैना चौटाला ने कहा कि जिन पेड़ों पर फल लगे होते हैं वो पेड़ झुके होते हैं। हिसार में नैना चौटाला से खास बातचीत हुई। Total news associate editor doctor Mahesh Kumar ने की।
लोकसभा के चुनावी रण में जननायक जनता पार्टी अपनी पूरी ताकत झोंकने को तैयार हो चुकी है। श्रीमती नैना चौटाला जननायक जनता पार्टी के लिए वोटों की अपील करने हिसार लोकसभा क्षेत्र में निकल चुकी है। किसी भी वक्त जननायक जनता पार्टी अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर सकती है और इसी पर ज्यादा बातचीत के लिए श्रीमती नैना चौटाला विधायक हैं जननायक जनता पार्टी की इस वक्त हमारे साथ बनी है। मैडम, मुझे ये बताइए कि प्रचार के लिए तो आप निकल चुकी हैं, लेकिन जो पिछली बार जो प्रचार के दौरान देखने को मिला था हरी चुनरी चौपाल और जादू किया था उस कार्यक्रम ने, जो उसके परिणाम निकलकर सामने आए थे, लेकिन इस बार हरी चुनरी चौपाल आखिर पार्टी की तरफ से अभी तक शुरू क्यों नहीं हो पाया?
हरी चुनरी चौपाल प्रोग्राम जो है वो कुछ तो कोविड आ गया था बीच में, दो साल तो हमारे वो निकल गए। उसके बाद में हम बूथ सखी बनानी स्टार्ट कर दी हमने गांव में। तो पूरे haryana में मोस्टली मेरे को लगता है हमारी बूथ सखी का कार्यक्रम जो है ये भी एक हरी चुनरी चौपाल की तरह बड़ा टफ काम है बूथ सखी बनाना, तो बूथ सखी बनाई हम लोगों ने इस बार।
हरी चुनरी चौपाल कार्यक्रम क्या पार्टी दोबारा शुरू करेगी?
बिल्कुल करेंगे, इसी इलेक्शन के बाद ही मतलब एकदम स्टार्ट कर देंगे हमारी चुनरी चौपाल।
जननायक जनता पार्टी गठबंधन से अलग हुई तो काफी सारी चुनौतियां सामने आकर खड़ी हुई, काफी जगह पर विरोध की तस्वीरें भी सामने आई। ये विरोध करने वाले लोग आखिर कौन हैं?
देखो, चुनौतियां तो जननायक जनता पार्टी ने 2019 में जो देखी है वो तो अब हमने देखी नहीं। पार्टी बहुत अच्छी परिस्थितियों में है और कार्यकर्ताओं में एक बहुत ज्यादा जोश है। और अभी जो आप क्या पूछ रहे थे अभी?
कुछ विरोध की तस्वीरें देखने को मिली, ये विरोध करने वाले लोग आखिर कौन हैं?
विरोध के लिए मैंने पहले भी एक बात कही थी कि ये किसान नहीं है, कुछ पार्टियों के नुमाइंदे लोग हैं और वो पकड़े भी गए, क्योंकि जो डबवाली में विरोध कर रहे थे वो तो इनेलो के लोग थे, उन सब की पिक्चर्स भी बाहर आ गई।
हम्म,
और जिन्होंने कुंगड़ में किया था उन्होंने तो शाम को अजय जी से बात की है, माफी मांगी है उन लोगों ने बाकायदा अजय जी से भी हमारे से गलती होगी और हमने ऐसे जोश जोश में आके गाड़ी के आगे हम लोग खड़े हो गए।
हम्म,
और इस साइड जो किए हैं उनके भी Congress के नुमाइंदे हैं, वो कुंगड़ वाला ही Congress ही था।
हम्म।
तो ये सारे इन चुने हुए पार्टियों के नुमाइंदे लोग हैं और पेड लोग हैं, ये किसान नहीं है।
ये किसानों से किसी भी तरह की माफी का जिक्र भी क्या कभी आपकी तरफ से किया गया? क्योंकि सोशल मीडिया पर ये काफी ज्यादा चर्चित रहा कि माफी की अपील किसानों से आपकी तरफ से की गई है।
देखो, माफी मांगने में कभी मैं तो सोचती हूँ कभी बुराई नहीं है, क्योंकि जो फलदार पेड़ होता है वो ही झुकता है।
हम्म।
तो अगर हमारे किसानों से कहीं कोई नाराजगी अगर है, वैसे तो जो विरोध करे वो किसान नहीं है, फिर भी एक कॉर्नर में अगर किसी किसान भाई को दुष्यंत से कोई दिक्कत है तो मैं उस दिन मैंने ये कहा था कि अगर हमारे से अगर कहीं कोई गलती हुई है तो माफ कर दो दुष्यंत को, इसमें क्या बुराई है।
चलिए, पूरी ताकत झोंकने की तैयारी यहाँ पर जननायक जनता पार्टी की तरफ से कर ली गई है और साफ ही बात करें कि अपने मुद्दों के साथ जनता के बीच जाएंगे, जनता का आशीर्वाद मांगेंगे और कहीं कोई चूक अगर दुष्यंत से हुई या उनकी पार्टी के लोगों से हुई तो उसके लिए माफीनामा भी यहाँ पर सामने लोगों के सामने, किसानों के सामने रखा जा रहा है। सहयोगी कमल के साथ doctor Mahesh Kumar, total news, Hisar.